हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बेसिकली तीन टॉपिक पर बात करेंगे। पहला जो हमारा टॉपिक है सुप्रीम कोर्ट का जो न्यूज़ है, आज जो उनका सुनवाई होना था उस पर बात करेंगे। दूसरा जो आपका Durg University, जिसको हम HemchandYadavVishwavidyalayaExamNews के नाम से भी जानते हैं, इनका फाइनल ईयर का एग्ज़ाम प्रमोशन का पूरा क्या है, क्या मीडिया न्यूज़ इसमें कहता है उसके बारे में। तीसरा जो है आपका छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय यानी कि CSVTU के बारे में हम समझेंगे कि इनका जो फाइनल ईयर का सेमेस्टर एग्ज़ाम है, ठीक है, उनका क्या हुआ, क्या अपडेट है अभी तक, मीडिया में क्या न्यूज़ चल रहा है। देखिए कल एक ट्वीट आया था आलोक सर का, ठीक है, इन्होंने यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया हुआ था कि भाई आज जो 26 तारीख है, 26 जो अगस्त है, आज के दिन क्या होना था, सुनवाई होना था। बट यहाँ पे न्यूज़ आर्टिकल में साफ साफ क्लियर कर दिया है कि कॉलेज परीक्षाओं पर फिर फैसला टल गया है। फाइनल ईयर का जो एग्ज़ाम 30 सितंबर से पहले कराने का जो यूजीसी का जो गाइडलाइन था, एआईसीटीई का जो गाइडलाइन था, वो वहाँ पे फिर से क्या है, आज इस पर कोई फैसला नहीं आया। 18 अगस्त को लास्ट बहस आपको पता है हुआ था, तो यहाँ पे इनका अपडेट है। अगर आप CSVTU university से हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे चेक करिए कि आपको अब वीडियो कहाँ से play Krna hai, क्योंकि आपका टाइम काफ़ी कीमती है। पहला जो फर्स्ट न्यूज़ हम पढ़ रहे हैं वो Durg University या HemchandYadavVishwavidyalayaExamNews, आप जो भी इसको बोल दीजिए। यहाँ पे देखिए साफ साफ मेंशन किया है कि अधर में लटक गई है भाई फाइनल ईयर बच्चों के स्टूडेंट के एग्ज़ाम। ये सही बात है। अब हम इसको आपको जूम करके दिखाने की कोशिश करते हैं। न तो परीक्षा हो पा रहा है और न ही प्रमोट किया जा रहा है, क्लियर बोल दिया है। उच्च शिक्षा विभाग से अब तक नहीं मिला है कोई निर्देश। पहला जो निर्देश आया था 30 जुलाई को, उसके बाद का कोई निर्देश नहीं आया और उस निर्देश में भी क्या हुआ है, स्टे जैसा कुछ लग गया है। देखिए हम समझ लेते हैं कि कोरोना के चलते उच्च शिक्षा विभाग का शेड्यूल बिगड़ गया है। HemchandYadavVishwavidyalayaExamNews दुर्ग के स्नातक अंतिम वर्ष के बच्चों की जो पढ़ाई है, इनको कई परेशानी खड़ी हो गई है। ये बच्चे न तो फाइनल ईयर का परीक्षा दे पा रहे और न ही इन्हें प्रमोट किया जा रहा है। दोनों चीज़ें कि ना तो आपसे पेपर ले रहे हैं, ना तो आपको प्रमोट कर रहे हैं। तो भाई अब तैयारी कब तक करें, कितने दिन तक करें, कैसे करें। इसके आगे लिखता है इसके चलते यह बच्चे परीक्षा की तैयारी भी ठीक ढंग से नहीं कर पा रहे हैं। अरे भाई कैसे करें तैयारी, जब क्लियर हो कि भाई पेपर अगले दिन है तब तो हम उस हिसाब से पढ़ें। जहाँ पढ़ने बैठते हैं दो दिन बाद पता चलता है कि हाँ अब पेपर फिर से इस तारीख को नहीं होना है, तो कहाँ से होगा। आगे लिखता है दुविधा की स्थिति में उधर में लटक गए हैं। बतौर प्रयोग सेमेस्टर कक्षाओं की परीक्षाएं लेने की तैयारी शुरू हो गई थी, ठीक है। ऑटोनोमस कॉलेजों में 17 अगस्त से परीक्षा लेने के लिए बाकायदा टाइम टेबल भी भाई जारी हुआ था, लेकिन ऐन वक्त में क्या हुआ, इसको टाल दिया गया। और यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया है, देखिए कि उसके बाद से अब तक उच्च शिक्षा विभाग यानी हाई एजुकेशन मिनिस्ट्री जो आपका छत्तीसगढ़ शासन का है, इनके द्वारा कोई नया निर्देश जारी नहीं किया। इस विश्वविद्यालय के अंतर्गत फाइनल ईयर में करीब देखिए यहाँ पे 20,000 छात्र अभी अध्ययनरत हैं, जो वेट कर रहे हैं कि उनका पेपर हो और जल्द से जल्द उनका मार्कशीट मिले, ताकि वो पीजी करना चाहते हो तो पीजी करें अलग जो तैयारी करना चाहते हैं पीएससी वगैरह, वो सबका वो तैयारी कर सके। आगे लिखता है जिनका भविष्य दांव पर है। कोरोना संक्रमण बचाव और रोकथाम के चलते HemchandYadavVishwavidyalayaDurg का जो एकेडमिक कैलेंडर था वो पूरी तरीके से क्या गड़बड़ा गया है, चरमरा गया है। समय पर परीक्षाएं नहीं होने से स्थितियां बदल गई। मुश्किल से क्या था, ये जो यूनिवर्सिटी थी इनका जो एकेडमिक आपका सेशन था वो किसी तरह पटरी पर आया था और समय पर परीक्षा भी होता था और उनका रिजल्ट भी जारी होता था। लेकिन जब से कोरोना आया है तब से यहाँ पे कुछ सब चीज़ उथल पुथल हो गया है। आगे देखिए लिखता अब तक कोई दिशा निर्देश नहीं आया। ये रजिस्ट्रार सर का कहना है कि जो Durg University है उनके जो रजिस्ट्रार सर उनका कहना है कि जो ग्रेजुएशन लेवल पे जो एग्ज़ाम है जितने भी संकाय का उस पर कोई दिशा निर्देश शासन से प्राप्त नहीं हुआ है। ये भी क्या कर सकते हैं क्योंकि शासन स्तर से कोई आदेश आया नहीं है, जो आया था उस पर भी विराम लग गया। हमने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया हुआ है, बट फिर भी आप इनके ऑफिशियल साइट पर बने रहिए, पता नहीं कब कौन सा अपडेट आ जाए, इसलिए आप इनको देखते रहिए। अब आते हैं CSVTU यानी कि छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय। इनका तो खेला ही कुछ अलग है, आपको कुछ समझ भी नहीं आएगा ना हमें समझ आता है। देखिए यहाँ पे लिख दिया तकनीकी स्टूडेंट असमंजस में है, ठीक है, अभी तक डेट टाइम टेबल घोषित नहीं, हजारों छात्र छात्राओं को एग्जाम के डेट का क्या है इंतजार है। देखिए लिखता है सेमेस्टर एग्जाम को लेकर छात्रों में अनिश्चितता की स्थिति है, तकनीकी छात्रों के एग्जाम अब तक नहीं हो पाए हैं, ऐसे में छात्र छात्राओं की चिंता बढ़ गई है कब एग्जाम लिए जाएंगे, क्योंकि CSVTU इस संबंध में अब तक कोई स्पष्ट निर्देश जारी नहीं किया है। ये यहाँ पे काफ़ी अच्छा पॉइंट है, स्पष्ट निर्देश। जो भी वो बात करेंगे हाँ ना तो हाँ बोलेंगे ना तो ना बोलेंगे, बस एग्ज़ाम होना है होना है। आगे लिखता फाइनल सेमेस्टर को छोड़ दे तो उसके बाद क्या होता है कि अन्य सेमेस्टर का भी एग्ज़ाम लिए जाने हैं। आगे लिखता है एग्ज़ाम की तैयारी करते करते छात्र बोर हो चुके हैं, उनका यह कहना है कि एग्ज़ाम होंगे ये तो निश्चित है, लेकिन कब यह हमें भी नहीं मालूम है। अब जो AICTE के जो निर्देश था, ठीक है, इनका निर्देश 30 सितंबर तक एग्ज़ाम को कराने का था, ठीक है, यूजीसी मिल करके इन्होंने जो निर्देश दिया था, लेकिन अभी तक किसी भी सेमेस्टर एग्ज़ाम के डेट का क्लियरेशन अभी तक नहीं आया है, कोई क्लियर नहीं हुआ है। कि जब आप देखेंगे कि लॉकडाउन जब खत्म हुआ उसके बाद अनलॉक चालू हुआ तो वहाँ पे टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने क्या किया कि अपने जितने एग्ज़ाम कंडक्ट कराना उसकी गतिविधियों पर वो बढ़ा दिया, ठीक है। छूटे हुए एग्जाम को वो क्या बोला कि ऑनलाइन मोड पर हम तैयारी कराएंगे और एग्जाम लेंगे। तो छात्रों का कहना है कि 2 माह से अधिक का समय हो गया, लेकिन अभी तक कुछ क्लियर नहीं हो रहा है भाई कि पेपर कब तक होगा। क्लियर है, यहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, क्लियर है, हाँ हाँ एग्जाम के फॉर्म भी भर चुके हैं, ठीक है, लेकिन अभी तक एग्जाम के डेट का कोई क्लियरेंस नहीं आया है। देखिए आगे न्यूज़ में लिखता है कि गौरतलब है कि तकनीकी विश्वविद्यालय ऑनलाइन एग्जाम लेने में काफ़ी पिछड़ता जा रहा है। फाइनल ईयर का तो एग्जाम हुआ नहीं, जबकि अन्य सेमेस्टर का भी एग्जाम लिए जाने हैं। इसे लेकर के टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए IT sector में जितनी कंपनियां थे भैया, यहाँ पे क्या किया था इन्होंने टेंडर मंगाया था, आपको पता भी होगा, आपके पास नोटिस भी आया होगा। कंपनी को ऑनलाइन एग्जाम लेने का सॉफ्टवेयर तैयार करना था, क्योंकि पूरे पेपर क्या था एमसीक्यू।
के पैटर्न पर बेस्ड था और यही निर्णय भी लिया गया था। इंजीनियरिंग तथा पॉलीटेक्निक कॉलेज में अगर बात करें तो फाइनल ईयर के करीबन अठारह हज़ार स्टूडेंट अभी बैठे हैं जो घर पर तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। जबकि अन्य सेमेस्टर की बात करें तो कई हज़ार छात्र छात्राएं इसमें शामिल हैं। यह पहला मौका ऐसा है कि जब इंजीनियरिंग और पॉलीटेक्निक दोनों कॉलेजों के छात्र छात्राओं की परीक्षा एक साथ ऑनलाइन लिए जाएगी, यहाँ पे ये कहा गया है। लेकिन देखिए अब तक कब तक यहाँ पे कोई गाइडेंस आता है, ना तो सुप्रीम कोर्ट से क्लियर हो रहा है, ना तो यूनिवर्सिटी से क्लियर हो रहा है कि आपका एग्जाम कब तक हो सकता है।